सब्सक्राइब कीजिए रोयल टीचर को एजुकेशन संबनी न्यूस तुरंत पाने के लिए परिक्षा होने जा रही है इसके लिए रास्तान राज्य पत्परिवा निगमकी और से निस्तुल्ख बसे चलाएक जाएगा जिसके पास अडमिट कार्विया परिवेश पत्र होगा अब पहले क्या होता था कि पहले जब परिक्षा होती थी उसे एक दिन पूर्व और एक दिन पस्चा तक बसे निसुल्क होती थी लेकिन रीट बढ़ती में उप्यक्तियों की संक्या अधिक होने से उनकी जो परिक्षा की अवधी है परिक्षा अवधी जो 26 सितंबर है उससे पूर्व और उसके पस्च कर सकते हैं ये देखे साथियों यह है वो आदिश तो रास्तान सरकार परीवन विबाद की और से जारी किया गया है जिसमें बताया है कि राची में दिनांग 26 सितंबर 2021 को संपन होने वाली रीट परिक्षा 2021 में सम्मिलित होने वाले परिक्षार्थियों को माझनी मुख्यमंत के क्रम में सभी परिक्षार्थियों को परिक्षा से एक दिन पूर्व से आगामी दिनांग तक पूर्व अनुमति को संसोधित करते हुए निवास इस्थान से परिक्षाकेंद्र के सहर तक जाने के लिए दिनांग 29 2021 से 26 29 2021 तक परिक्षा उपरान यानि परिक्षा समाप्ती के बाद निवास इस्थान तक वापस लोटने के लिए 26 29 2021 से 30 29 2021 तक निश्वन क्यात्रा की स्वीडा परदान करने की एक बार के विशेश स्वीकर्ती एत द्वारा परदान की जाती है से सर्थे पूर्वा अनुसार ही रहे गिया था तो आपको जो परिक्षा के लिए जाना है और परिक्षा के लिए जो वापस आप आओगे उनके लिए आपको फ्री में यात्रा आपको करवाई जाएगी रास्तान धाजेपत परिवर निगम की और से उसकी जो तिती है 29-2021 से ही आप परिक्षा इस्थल तक जा सकते हो अपने निवास इस्थान से और वापस लोटने की जो तिती है परिक्षा उपरांद 29-2021 से 39-2021 तक आप वापस भी लोट सकते हैं तो दोस्तों ये थी बड़ी खबर रीट भरती 2021 के परिक्षा आर्थियों के लिए रास्तान परिवर निगम की और से निशुल्क बस में यात्रा करवाई जाएगी उसके लिए आपको एक आधार कार्ड या फोटो आईडी यूग्ट पैचान पत्रा आपको साथ में रखन यूगे संसमानी नियूस तुरन पाने के लिए